Hello everyone, this is Satpal and you are watching Option Sailor. और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एक bull call spread की। तो bull call spread एक ऑप्शन बाइंग स्ट्रेटजी है और ये एक स्प्रेड स्ट्रेटजी है। जैसा कि नाम से पता लग रहा है bull call spread, तो ये एक स्प्रेड स्ट्रेटजी है। ये टू लेग स्ट्रेटजी होती है जिसमें हम नीचे के स्ट्राइक का कॉल ऑप्शन बाई करते हैं और ऊपर के स्ट्राइक का कॉल ऑप्शन हम सेल करते हैं। इसमें नेट हमें एक डेबिट होता है, हम मार्केट को कुछ पे करते हैं, मार्केट से रिसीव नहीं करते हैं इस स्ट्रेटजी को इनिशिएट करने के लिए। तो ये एक नेट डेबिट स्ट्रेटजी होती है जिसमें प्रॉफिट और लॉस दोनों ही लिमिटेड होते हैं। जो आपका मैक्सिमम लॉस है वो उतना ही होगा जितना आपने डेबिट पे किया है और आपका जो मैक्सिमम प्रॉफिट है वो भी लिमिटेड होता है। तो आज के इस वीडियो में जो स्ट्रेटजी मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं ये जीरो लॉस स्ट्रेटजी है, मतलब इसमें आपको प्रॉफिट ही होगा हर हाल में। तो इस स्ट्रेटजी को कैसे ट्रेड करना है और वो क्या तरीका है जिससे हम इसको जीरो लॉस बनाएंगे वो हम समझते हैं। तो चलिए अब बिना टाइम वेस्ट किए मैं आपको स्क्रीन पर लेकर चलता हूं और ये करके दिखाता हूं। तो ये मैं आपको ऑप्स्ट्रा के स्क्रीन पर ले आया हूं और देखिए निफ्टी अभी ट्रेड कर रहा है फिफ्टीन फोर हंड्रेड पे, मतलब एट the money है फिफ्टीन फोर हंड्रेड और अभी जो करंट एक्सपायरी है वो है जून की, लेकिन आज ट्वेंटी थर्ड ऑफ जून हो चुका है, मतलब जून के एक्सपायरी में सिर्फ एक वीक ही बचा है। तो हम अगले एक्सपायरी का ट्रेड लेंगे। तो मैं ऑप्शन चेन में जाता हूं और अट्ठाईस जुलाई के ऑप्शन चेन को ओपन कर लेता हूं। तो देखिए एट the money क्या है फिफ्टीन फोर हंड्रेड, फिफ्टीन फोर hundred जहां पे निफ्टी अभी ट्रेड कर रहा है ये है एट the money का स्ट्राइक। तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे एक bull call spread को इनिशिएट करेंगे। तो देखिए फिफ्टीन फोर हंड्रेड जो कि एट the money है वहीं पे मैं एक bull call spread को इनिशिएट करूंगा। तो फिफ्टीन फोर हंड्रेड का मैं कॉल ऑप्शन बाई कर लेता हूं। इसका एक लोट मैंने बाई कर लिया जिसका प्रीमियम है फोर हंड्रेड थर्टीन रुपीज, मतलब मैंने मार्केट को फोर हंड्रेड थर्टीन रुपीज पे कर दिए हैं इस ऑप्शन को बाई करने के लिए, इस कॉल ऑप्शन को बाई करने के लिए। अब अगर मार्केट ऊपर जाता है तो मुझे प्रॉफिट होगा। मैं आपको पे ऑफ चार्ट दिखा देता हूं। देखिए अगर मार्केट अब ऊपर जाता है तो मेरा प्रॉफिट अनलिमिटेड है और नीचे जाता है तो मेरा लॉस है ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज का। जो प्रीमियम मैंने पे किया है इस ऑप्शन को बाई करने के लिए यही मेरा मैक्सिमम लॉस है। तो ये तो मैंने प्लेन वनीला एक कॉल ऑप्शन बाई कर लिया है जिसमें मार्केट अगर नीचे जाता है तो जितना प्रीमियम मैंने पे किया वो मेरा लॉस होगा और अगर मार्केट ऊपर जाता है तो मेरा प्रॉफिट अनलिमिटेड है। ये हो गया प्लेन वनीला कॉल बाई। लेकिन हम क्या करेंगे, हम एक bull call spread को ट्रेड करेंगे, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि bull call spread को जीरो लॉस ट्रेड कैसे बनाना है। तो इसको bull call spread बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, मैंने कॉल ऑप्शन बाय कर लिया है फिफ्टीन फोर हंड्रेड का। तो अब मेरे को क्या करना पड़ेगा, यहां से ऊपर जाकर और एक कॉल ऑप्शन मेरे को सेल करना पड़ेगा। और जब मैं एक कॉल ऑप्शन सेल कर देता हूं इस स्ट्राइक से ऊपर जाकर, तब ये क्या बन जाएगा, ये एक bull call spread बन जाएगा। तो मैं ऑप्शन चेन में चलता हूं और देखिए फिफ्टीन फोर हंड्रेड का कॉल ऑप्शन मैंने बाई कर लिया फोर हंड्रेड थर्टीन रुपीज में। अब मैं क्या करूंगा, मैं यहां से टू हंड्रेड पॉइंट ऊपर जाऊंगा, फिफ्टीन फोर हंड्रेड से टू हंड्रेड पॉइंट ऊपर गया तो फिफ्टीन सिक्स हंड्रेड का एक कॉल ऑप्शन मैं सेल कर दूंगा जिसका प्रीमियम चल रहा है थ्री हंड्रेड थर्टीन रुपीज। तो इसका एक लोट मैं सेल कर दूंगा। तो अब आप देखिए मैंने फिफ्टीन फोर हंड्रेड का कॉल ऑप्शन बाई किया जिसके लिए मैंने मार्केट को फोर हंड्रेड थर्टीन रुपीज पे कर दिए और उसके बाद मैंने क्या किया, फिफ्टीन सिक्स हंड्रेड का कॉल ऑप्शन सेल कर दिया और मार्केट से थ्री हंड्रेड थर्टीन रुपीज वापस ले लिए। मतलब मैंने मार्केट को फोर हंड्रेड थर्टीन रुपीज पे किए थे और मार्केट से थ्री हंड्रेड थर्टीन रुपीज वापस ले लिए हैं। तो मेरा नेट डेबिट कितना हो गया, हंड्रेड रुपीज का। और ये जो हंड्रेड रुपीज मैंने मार्केट को पे किए हैं यही मेरा मैक्सिमम लॉस है। एक bull call spread में यही होता है, जो आपका नेट डेबिट होता है वही आपका मैक्सिमम लॉस होता है। तो देखिए मैं आपको पे ऑफ चार्ट दिखाता हूँ।
ये मेरा पे ऑफ चार्ट बनता है। अगर मार्केट ऊपर जाता है तो मेरा प्रॉफिट है फाइव थाउजेंड रुपीज़ का, और अगर मार्केट नीचे जाता है तो मेरा लॉस है फाइव थाउजेंड रुपीज़ का। मेरा रिस्क रिवॉर्ड है वो वन is to one है। तो ये फाइव थाउजेंड रुपीज़ का प्रॉफिट और लॉस कैसे हो रहा है, I hope आप ये समझ रहे होंगे, लेकिन फिर भी मैं एक बार रिपीट कर देता हूँ। देखिए, मैंने फिफ्टीन फोर हंड्रेड का कॉल ऑप्शन बाय किया है, जिसके लिए मैंने four hundred thirteen rupees market को पे किए हैं। तो मैंने जो four hundred thirteen rupees market को पे किए थे, ये मेरा मैक्सिमम लॉस था अगर मार्केट नीचे जाता तो। अगर मार्केट ऊपर जाता तब तो मुझे प्रॉफिट होता, लेकिन अगर मार्केट नीचे जाता तो फोर हंड्रेड थर्टीन रुपीज़ जो मैंने मार्केट को पे किए हैं, जो इस ऑप्शन को बाय करने के लिए मैंने प्रीमियम पे किया था, ये मेरा जीरो हो जाता अगर मेरा व्यू गलत होता तो। तो मैंने क्या किया, ये फोर हंड्रेड थर्टीन रुपीज़ जो मार्केट को दे दिए थे उसमें से मैंने थ्री हंड्रेड थर्टीन रुपीज़ वापस ले लिए। और वापस कैसे लिए, फिफ्टीन सिक्स हंड्रेड का एक कॉल ऑप्शन सेल करके। तो जो कॉल ऑप्शन मैंने बाय किया था उस स्ट्राइक से two hundred point out the money में गया और फिफ्टीन सिक्स हंड्रेड का एक कॉल ऑप्शन सेल करके और मैंने three hundred thirteen rupees market से वापस ले लिए। तो मैंने मार्केट को फोर हंड्रेड थर्टीन रुपीज़ दिए थे और मार्केट से थ्री हंड्रेड थर्टीन रुपीज़ वापस ले लिए। तो मैंने नेट मार्केट को कितने दिए, हंड्रेड रुपीज, और वो हंड्रेड रुपीज ही यहाँ पे लॉस है फाइव थाउजेंड रुपीज का। निफ्टी का लोट साइज है फिफ्टी और मैंने मार्केट को कितना पे किया है, हंड्रेड रुपीज। तो हंड्रेड इंटू फिफ्टी कितना होता है, फाइव थाउजेंड रुपीज। तो ये फाइव थाउजेंड रुपीज लॉस जो आपको दिख रहा है ये इसीलिए है क्योंकि मैंने मार्केट को हंड्रेड रुपीज पे किए हैं इस ट्रेड को इनिशिएट करने के लिए। तो ये तो बात होगी लॉस की। अब आप प्रॉफिट को देखिए, इस ट्रेड में मेरा जो मैक्सिमम प्रॉफिट है वो है फाइव थाउजेंड रुपीज का। मार्केट कितना ही ऊपर जाए मुझे पांच हजार से ज्यादा प्रॉफिट नहीं हो सकता। तो ये फाइव थाउजेंड रुपीज का जो प्रॉफिट है ये कैसे हो रहा है, देखिए मैंने मार्केट को कितने पे किए, हंड्रेड रुपीज। जो मेरा मैक्सिमम लॉस है इतना मैंने मार्केट को पे किए हैं। तो मैंने मार्केट को हंड्रेड रुपीज पे किए हैं। और मेरे स्प्रेड की विड्थ कितनी है, जो ऑप्शन मैंने बाय किया है और जो ऑप्शन मैंने सेल किया है उसकी विड्थ कितनी है। देखिए फिफ्टीन फोर हंड्रेड का कॉल ऑप्शन मैंने बाय किया है और फिफ्टीन सिक्स हंड्रेड का कॉल ऑप्शन मैंने सेल किया है। तो फिफ्टीन फोर हंड्रेड और फिफ्टीन सिक्स हंड्रेड की विड्थ कितनी है, टू हंड्रेड पॉइंट की। तो स्प्रेड की विड्थ है वो टू हंड्रेड पॉइंट की है और मैंने मार्केट को कितना पे किया है, हंड्रेड रुपीज। तो जो विड्थ है उसमें से जितना मैंने पे किया है उसको अगर मैं माइनस कर देता हूं तो कितना बचेगा, टू हंड्रेड विड्थ है और हंड्रेड मैंने मार्केट को पे किया है। तो टू हंड्रेड माइनस हंड्रेड कितना बचता है, हंड्रेड। और निफ्टी का लोट साइज है फिफ्टी, तो हंड्रेड इंटू फिफ्टी कितना हो गया, फाइव थाउजेंड। तो ये जो यहाँ पे प्रॉफिट आपको दिख रहा है फाइव थाउजेंड रुपीज का, ये इसीलिए है क्योंकि मेरे स्प्रेड की विड्थ टू हंड्रेड पॉइंट है और मैंने मार्केट को हंड्रेड दिए हैं। तो टू हंड्रेड माइनस हंड्रेड मतलब हंड्रेड रुपीज मेरा मैक्सिमम प्रॉफिट है। तो चलिए ये हो गया एक bull call spread. लेकिन मैंने आपको बोला था कि ये एक जीरो लॉस ट्रेड होने वाला है। तो अब आपका सवाल होगा कि ये जीरो लॉस ट्रेड तो नहीं है, क्योंकि अगर हमारा व्यू गलत होता है और मार्केट नीचे जाता है तो मुझे फाइव थाउजेंड रुपीज का लॉस होगा। अगर ऊपर जाता है तब तो मुझे प्रॉफिट होगा, लेकिन अगर मेरा व्यू गलत होता है तो मुझे फाइव थाउजेंड रुपीज का लॉस हो रहा है। तो ये जीरो लॉस ट्रेड कैसे हुआ? तो देखिए अभी एक सिंपल bull call spread है, अभी ये जीरो लॉस ट्रेड है नहीं, लेकिन हम इसको जीरो लॉस ट्रेड बनाएंगे और कैसे वो मैं आपको बताता हूं। तो देखिए अगर हमारा व्यू सही हो जाता है और मार्केट ऊपर जाता है तब तो हमें कुछ करने की जरूरत है ही नहीं, क्योंकि ऊपर हमें प्रॉफिट हो रहा है, ऊपर हमारा प्रॉफिटेबल जोन है। लेकिन अगर हमारा व्यू गलत होता है और मार्केट नीचे जाना शुरू कर देता है, उस केस में हमें लॉस होगा। और हमारा लॉस कितना है, फाइव थाउजेंड रुपीज का। हंड्रेड रुपीज जो मैंने पे किए मार्केट को, हंड्रेड इंटू फिफ्टी जो लोट साइज है तो मेरा लॉस कितना है फाइव थाउजेंड रुपीज़ का। तो देखिए आपको क्या करना है, आपको मार्केट से ये फाइव थाउजेंड रुपीज़ जो आपका ये लॉस है ये मार्केट से अगर आपको मिल जाए तो फिर आपका ट्रेड नो लॉस ट्रेड हो सकता है। तो ये फाइव थाउजेंड रुपीज़ आपको मार्केट से कैसे मिलेंगे? मान लीजिए आप एक पुट ऑप्शन सेल कर देते हैं जिसका प्रीमियम है हंड्रेड, तो मतलब आपने मार्केट से हंड्रेड रुपीज ले लिए हैं और आपका लॉस कितना है वो भी हंड्रेड रुपीज का। यहाँ पे देखिए फाइव थाउजेंड रुपीज आपका लॉस दिख रहा है। तो अगर आप एक हंड्रेड रुपीज के प्रीमियम का पुट ऑप्शन सेल कर देते हैं तो ये जो लॉस है ये आप रिसीव कर लेंगे। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि हंड्रेड रुपीज का प्रीमियम है वो कहाँ पे ट्रेड हो रहा है। तो देखिए ऑप्शन चेन में चलिए और नीचे की तरफ आप देखिए हंड्रेड रुपीज का प्रीमियम कहां पे ट्रेड हो रहा है। ये देखिए फोर्टीन थ्री फिफ्टी का जो पुट ऑप्शन है इसका प्रीमियम है हंड्रेड एंड वन रुपीज। इसका अगर एक लोट मैं सेल कर देता हूं तो ये लॉस जो आपको यहां पे दिख रहा है ये लॉस मेरा पूरा चला जाएगा। क्यों? क्योंकि ये हंड्रेड रुपीज का लॉस है और वो मैं कलेक्ट कर रहा हूं एक पुट ऑप्शन बेच के। तो देखिए अभी मेरा ब्रेक इवन कहां पे है, फिफ्टीन फाइव हंड्रेड पे। मतलब अगर निफ्टी फिफ्टीन फाइव हंड्रेड के नीचे जाता है तो मुझे लॉस होगा। तो अब अगर मैं ये हंड्रेड रुपीज का पुट ऑप्शन सेल कर देता हूं तो आप देखिए अगर मैं फोर्टीन थ्री फिफ्टी का पुट ऑप्शन सेल कर देता हूं एक लोट और हंड्रेड रुपीज मार्केट से रिसीव कर लेता हूं तो अब आप देखिए मेरा जो ब्रेक इवन है नीचे की तरफ वो फिफ्टीन फाइव हंड्रेड से और अब कहां पे चला गया फोर्टीन थ्री फिफ्टी पे, मतलब ऑलमोस्ट ट्वेल्व हंड्रेड पॉइंट नीचे मैंने खिसका दिया अपने ब्रेक इवन को। पहले मुझे लॉस कहां पे हो रहा था, अगर मार्केट फिफ्टीन फाइव हंड्रेड से नीचे जाता तो मुझे लॉस होता और मेरा लॉस कितना था फाइव थाउजेंड रुपीज का, और ऊपर जाता तो मुझे फाइव थाउजेंड रुपीज का प्रॉफिट होता। लेकिन अब आप देखिए अब अगर मार्केट ऊपर जाता है तो मुझे टेन थाउजेंड रुपीज का प्रॉफिट होगा और अगर मार्केट नीचे जाता है तो मेरा लॉस फिफ्टीन फाइव हंड्रेड से नहीं बल्कि फोर्टीन थ्री फिफ्टी के नीचे आना शुरू होगा। मतलब मैंने अपने ब्रेक इवन को ट्वेल्व हंड्रेड पॉइंट नीचे खिसका दिया है। अगर निफ्टी फोर्टीन थ्री फिफ्टी के नीचे जाता है तब मुझे लॉस आना शुरू होगा, उससे पहले मुझे लॉस नहीं आएगा। और इस ट्रेड में आपकी प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट है वो छियासी परसेंट है और आपको जो मार्जिन चाहिए वो है सिक्सटी थ्री थाउजेंड रुपीज का। आपको ऑलमोस्ट सिक्सटी थाउजेंड रुपीज चाहिए इस ट्रेड को इनिशिएट करने के लिए। लेकिन देखिए यहाँ पे प्रोबेबिलिटी है छियासी परसेंट की, लेकिन मैंने आपको बोला कि ये एक जीरो लॉस ट्रेड होने वाला है। तो जीरो लॉस ट्रेड अगर होगा तब तो ये प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट इससे और ज्यादा होनी चाहिए, ऑलमोस्ट हंड्रेड होनी चाहिए। तो इस प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट को और ऊपर कैसे ले जाएं, ये ब्रेक इवन है इसको और नीचे आप कैसे खिसका सकते हो वो अब मैं आपको बताता हूं। देखिए अभी जो मैंने आपको बताया ये आप कर सकते हो, लेकिन मैं इस स्ट्रेटजी को और सेफ बना रहा हूं। मैं आपको बता रहा हूं कि आपको करना क्या है। देखिए आपको आउटराइट जाके पुट ऑप्शन सेल नहीं करना है कि आपने ट्रेड इनिशिएट किया फिर आपने देखा कि नीचे की तरफ मुझे फाइव थाउजेंड रुपीज का लॉस हो सकता है, तो उस लॉस को हटाने के लिए आप और नीचे गए और एक हंड्रेड रुपीज का पुट ऑप्शन सेल कर दिया। ये आपको नहीं करना है। यहाँ पे मैंने यही आपको करके दिखाया है और ये करने के बाद आपकी प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट छियासी परसेंट है। लेकिन मैं आपको बोल रहा हूं कि आपको ये भी नहीं करना है। मैं इस ट्रेड को और प्रॉफिटेबल बना दूंगा, मैं इस ट्रेड को और सिक्योर बना दूंगा। आपका जो ब्रेक इवन है ये और नीचे चला जाएगा, आपकी प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट है ये ऑलमोस्ट हंड्रेड हो जाएगी। तो वो तरीका क्या है वो अब मैं आपको बताता हूँ। तो देखिए ये जो मैंने पुट ऑप्शन सेल किया था इसको मैं हटा देता हूँ।
इसको मैंने डिलीट कर दिया। तो देखिए ये है मेरा bull call spread. इसमें अगर मार्केट ऊपर जाता है तो मुझे फाइव थाउजेंड रुपीज़ का प्रॉफिट हो रहा है और अगर मार्केट नीचे जाता है तो मुझे फाइव थाउजेंड रुपीज़ का लॉस हो रहा है। और मेरा ब्रेक इवन कहाँ पे है, फिफ्टीन फाइव हंड्रेड। अगर निफ्टी फिफ्टीन फाइव हंड्रेड के नीचे जाता है तो मुझे लॉस होगा और मेरा मैक्सिमम लॉस है फाइव थाउजेंड रुपीज़ का। तो मैंने आपको अभी क्या बताया कि आपका मैक्सिमम लॉस है फाइव थाउजेंड रुपीज़ का। तो आप पुट ऑप्शन में जाइए और नीचे देखिए कौन सा पुट ऑप्शन हंड्रेड रुपीज़ पे ट्रेड हो रहा है और उस स्ट्राइक का एक पुट ऑप्शन आप सेल कर दीजिए। लेकिन ये आपको जब ट्रेड इनिशिएट करते हैं उस टाइम पे नहीं करना है, आप वेट कीजिए। और वेट करने के लिए मैं क्यों बोल रहा हूं वो आपको अभी क्लियर हो जाएगा, फोकस के साथ देखिए। देखिए अगर मार्केट ऊपर जाता है तब तो हमें डरने की जरूरत है ही नहीं, क्योंकि हमें फाइव थाउजेंड रुपीज का प्रॉफिट हो रहा है। अगर मार्केट ऊपर जाता है तो ये तो हमारे लिए फेवरेबल मूव है, हम चाहते हैं मार्केट ऊपर जाए क्योंकि ऊपर हमारा प्रॉफिटेबल जोन है, ऊपर हमें प्रॉफिट हो रहा है। तो जब मार्केट ऊपर जाएगा तब तो हमें प्रॉफिट होगा ही। और हमने जिस दिन ट्रेड इनिशिएट किया उस दिन है मार्केट फिफ्टीन फोर हंड्रेड पे। तो देखिए इसी दिन एक पुट ऑप्शन सेल करके और इसको जीरो लॉस ट्रेड बनाना कोई सही ऑप्शन नहीं है। और वो सही ऑप्शन इसलिए नहीं है क्योंकि अगर मार्केट ऊपर जाता है तब तो हमें प्रॉफिट हो ही रहा है और फिफ्टी परसेंट चांसेस हैं कि मार्केट ऊपर जाए। मार्केट के ऊपर जाने के चांसेस भी फिफ्टी परसेंट रहते हैं, मार्केट के नीचे जाने के चांसेस भी फिफ्टी परसेंट रहते हैं। तो जिस दिन हमने ट्रेड को इनिशिएट किया है उस दिन फिफ्टी परसेंट चांसेस हैं कि मार्केट ऊपर जाएगा और फिफ्टी परसेंट चांसेस हैं कि मार्केट नीचे जाएगा। तो देखिए जिस दिन ट्रेड इनिशिएट किया है उसी दिन मैं एक पुट ऑप्शन सेल कर दूं, ये कोई वायबल ऑप्शन नहीं है, क्योंकि आज तो मैंने ट्रेड इनिशिएट ही किया है। मैं वेट करूंगा कि मार्केट मेरे फेवर में जाए और मुझे कुछ करने की जरूरत ही ना पड़े और मुझे प्रॉफिट हो जाए। अगर मार्केट ऊपर जाता है तब तो आपको कुछ नहीं करना है, लेकिन अगर मार्केट नीचे जाता है तो आप उसका वेट कीजिए, आप वेट कीजिए मार्केट के गिरने का। अगर मार्केट गिरता है तब आपको लॉस आना शुरू होगा, तो आप वेट कीजिए, मार्केट को गिरने दीजिए, मार्केट को दो सौ तीन सौ पॉइंट गिरने दीजिए। अब कितना गिरने देना है वो डिपेंड करता है कि मार्केट में गिरावट किस टाइम पे हुई है, एक्सपायरी के पास में जाके हुई है या मंथ के शुरू में ही वो गिरावट हो गई है। उसके हिसाब से आपको चूज करना है कि कितना गिरने पर आपको कोई एक्शन लेना है। देखिए मैं आपको ये बता रहा हूं, आप मार्केट को नीचे गिरने दीजिए, आप मार्केट को दो सौ तीन सौ पॉइंट नीचे गिरने दीजिए। जब मार्केट दो सौ तीन सौ पॉइंट नीचे गिर जाए उसके बाद आप मार्केट को टाइम दीजिए, क्या पता मार्केट वापस रिवर्स होकर आपके प्रॉफिटेबल जोन में आ जाए। अगर ऐसा होता है तब तो आपको प्रॉफिट होगा। लेकिन मान लीजिए मार्केट दो सौ तीन सौ पॉइंट गिर गया है और आपने वेट कर लिया लेकिन मार्केट वापस रिबाउंड नहीं हो रहा है, तो अब आपको क्या करना है, अब आप एक पुट ऑप्शन को सेल कीजिए। मान लीजिए मार्केट फिफ्टीन फोर हंड्रेड से चार सौ पॉइंट नीचे गिर के और फिफ्टीन थाउजेंड पे पहुंच गया है, तो अब आपको क्या करना है, अब आप पुट ऑप्शन को सेल कीजिए। अब पुट ऑप्शन सेल करने के लिए मैं क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि आपको चाहिए हंड्रेड रुपीज, आपको मार्केट से हंड्रेड रुपीज कलेक्ट करने हैं इस ट्रेड को जीरो लॉस बनाने के लिए। तो अब जो आपको हंड्रेड रुपीज मिलेंगे वो और भी नीचे के पुट ऑप्शन पे मिलेंगे। क्यों? क्योंकि एक तो मार्केट गिर रहा है, जब मार्केट गिरता है तो जो पुट ऑप्शन है उनका प्रीमियम बढ़ता है। तो हमने जो फोर्टीन थ्री फिफ्टी का पुट ऑप्शन सेल किया था हंड्रेड रुपीज में, वो हंड्रेड रुपीज का प्रीमियम अब फोर्टीन थाउजेंड के पुट ऑप्शन का मिलेगा। क्यों? क्योंकि मार्केट फोर हंड्रेड पॉइंट गिर चुका है। जब मार्केट नीचे गिरता है तो होता क्या है, जो फार आउट the money के ऑप्शंस होते हैं उनमें प्रीमियम बढ़ना शुरू हो जाता है और मार्केट के गिरने की वजह से जो दूर के ऑप्शंस में प्रीमियम बढ़ा है उसका हम फायदा उठाएंगे और उन बढ़े हुए प्रीमियम्स को बेचेंगे, ना कि जिस दिन हमने ट्रेड इनिशिएट किया उसी दिन एक पुट ऑप्शन सेल कर दे हंड्रेड रुपीज का, क्योंकि उस दिन जो हम पुट ऑप्शन सेल करेंगे उस दिन जिस स्ट्राइक का प्रीमियम हंड्रेड रुपीज होगा वो पास की स्ट्राइक होगी। और अगर हम वेट करते हैं और जब मार्केट फिफ्टीन थाउजेंड पे चला जाता है गिर के, उस दिन जो हंड्रेड रुपीज का प्रीमियम मिलेगा जिस स्ट्राइक का, वो और भी नीचे की स्ट्राइक होगी, तो आपका जो ट्रेड है वो और सेफ हो जाएगा। अब आपका सवाल होगा कि ठीक है, लेकिन उतने दिन का टाइम डिके भी तो होगा। तो देखिए उस टाइम डिके को कंपनसेट करेगी वोलेटिलिटी। वोलेटिलिटी कैसे? देखिए जब मार्केट गिरता है तो वोलेटिलिटी ऊपर बढ़ती है और जब वोलेटिलिटी बढ़ती है तो आपके जो ऑप्शंस का प्रीमियम है वो भी ऊपर जाना शुरू हो जाता है। तो अब आप देखिए, एक तो मार्केट गिर रहा है इस वजह से आपके पुट ऑप्शन का प्रीमियम ऊपर जा रहा है, दूसरा मार्केट गिर रहा है इस वजह से वोलेटिलिटी ऊपर जा रही है और वोलेटिलिटी ऊपर जा रही है तो आपके पुट ऑप्शन का प्रीमियम और ज्यादा ऊपर जा रहा है। तो इस सिनेरियो में आपको जो हंड्रेड रुपीज चाहिए, आपको जो हंड्रेड रुपीज का प्रीमियम चाहिए पुट ऑप्शन से इस ट्रेड को जीरो लॉस बनाने के लिए, वो आपको फोर्टीन थाउजेंड से भी नीचे के स्ट्राइक का मिलेगा। तो आप वेट कीजिए राइट टाइम का पुट ऑप्शन को सेल करने के लिए। जिस दिन आपने ट्रेड इनिशिएट किया उसी दिन अगर आप पुट ऑप्शन को सेल कर देते हैं तो वो आपको नियर बाय स्ट्राइक का मिलेगा और अगर मार्केट में फॉल आता है तो फिर आप फंस जाओगे। तो आपको वेट करना है, या तो मार्केट आपके फेवर में जाए, और अगर मार्केट आपके फेवर में नहीं जा रहा है, मार्केट गिरना शुरू कर देता है, तो मार्केट को गिरने दीजिए, थोड़ी वॉलेटिलिटी को बढ़ने दीजिए, और उससे क्या होगा, जो दूर के ऑप्शन है उनका प्रीमियम इन्फ्लेट होगा और फिर उस प्रीमियम में से आप हंड्रेड रुपीज जहां पे भी है उसको सेल करके इस ट्रेड को जीरो लॉस बना दीजिए। तो चलिए ये है वो तरीका एक bull call spread को जीरो लॉस ट्रेड बनाने का। अगर मार्केट ऊपर जाता है तो आपको प्रॉफिट होगा, आपको कुछ करने की जरूरत ही नहीं है। लेकिन अगर मार्केट गिरता है तो मार्केट को गिरने दीजिए, वेट कीजिए, पुट ऑप्शन को सेल करने की जल्दी मत कीजिए, मार्केट को गिरने दीजिए, वॉलेटिलिटी को ऊपर जाने दीजिए, और जब एक सेफ डिस्टेंस पे आपको हंड्रेड रुपीज का प्रीमियम मिले वहां पे आप एक पुट ऑप्शन को सेल करके इस ट्रेड को जीरो लॉस ट्रेड बना सकते हैं। तो चलिए अब इस वीडियो को यहीं खत्म करते हैं। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो मेक श्योर आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। This is Satpal signing off.